YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और आपको बता दें कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जोर शोर से स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की थी, लेकिन कोसली के लाला गांव में प्रधानमंत्री के इस अभियान को पलीता लगता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि गांव में जगह-जगह गंदगी के अंबार लगे हैं, सड़कें कीचड़ से भरी हैं जो बीमारियों को न्योता दे रही हैं। साथ ही गांव की फिरनी भी काफी सालों से गंदी पड़ी है। महिलाओं ने बताया कि गांव में तीन साल से गंदगी फैली हुई है, जिसकी वजह से लोगों को भयंकर दुर्गंध का सामना करना पड़ता है। वहीं स्कूल जाते बच्चों को भी परेशानी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हर रोज उन्हें कीचड़ से भरी सड़कों को पार करना पड़ता है। साथ ही ग्रामीणों ने अधिकारियों पर शिकायत के बाद भी कार्रवाई नहीं करने का आरोप लगाया है। प्रधानमंत्री के स्वच्छता अभियान की पोल खोल रहा है ये गांव। कोसली का लाला गांव है, जहां की तस्वीरें आप देख रहे हैं अभी। इस गांव में जगह-जगह गंदगी के अंबार लगे हैं, सड़कें कीचड़ से भरी हैं, बीमारियों को न्योता दे रही हैं ये गंदगी और कीचड़। दुर्गंध से लोगों का जीना मुहाल है। स्कूल जाते बच्चों को भी इसकी वजह से बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। कोसली से हमारे संवाददाता वीरेंद्र पठानिया इसी खबर पर जुड़े हमारे साथ। वीरेंद्र, कोसली का ये लाला गांव है, स्वच्छ भारत अभियान को ठेंगा दिखाता हुआ नजर आ रहा है ये गांव और इसकी तस्वीरें। क्या इस गांव की कोई सुनवाई नहीं है वीरेंद्र?
जी मुमताज, मैं आपको बता दूं कि ये कोसली हलके का गांव है, लाला गांव है। इसमें करीब तीन, तीन वर्षों से ये गंदगी का आलम बना हुआ है और जो ये गंदगी है ये फिरनी, फिरनी के अंदर गंदगी फैली हुई, कीचड़ फैला हुआ है। आने जाने वाले लोगों को काफी परेशानी होती है। लेकिन यह बात अधिकारी को क्या, अधिकारी कहीं न कहीं गहरी नींद सोए हुए हैं और जो अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी है उनके स्वच्छता अभियान को पलीता लगा रहे हैं। जी मुमताज।
तो गांव वालों का कहना है कि शिकायत उन्होंने बहुत बार की है, लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं करता और इस गंदगी से लोग बीमार भी हो रहे हैं इस गांव में।
जी बिल्कुल, ग्रामीणों का कहना है कि उन्होंने बार बार अधिकारी को अवगत कराया, लेकिन अधि-, अधिकारी कोई सुनवाई नहीं करे इस पर। और यहाँ पर बात करें कि बीमारियों की बात करें तो बीमारी डेंगू मलेरिया जैसी भयंकर बीमारियां फैल रही है और यहाँ एक नजदीक स्कूल भी है, छोटे बच्चों का स्कूल है, वहाँ भी बीमारियां फैलने की आशंका है, लेकिन प्रशासन कहीं न कहीं गहरी नींद सोया हुआ है।
जी शुक्रिया वीरेंद्र आपका हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए।
जी मुमताज।
कोसली का लाला गांव है, गंदगी के अंबार लगे हैं यहाँ पर, लेकिन कोई सुनवाई यहाँ लोगों की नहीं हो रही है।